तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज मैं फिर से आप सभी को अर्थशास्त्र पढ़ाने के लिए आया हूं। अर्थशास्त्र में हमारा प्रथम अध्याय चल रहा है, ठीक है। प्रथम अध्याय का प्यारे बच्चों आपका एक क्लास हो चुका है, ठीक है। सर्वप्रथम मैं प्रथम अध्याय का शीर्षक देता हूं। जो नए बच्चे हैं अपने कॉपी में शीर्षक लिखिए। प्रथम अध्याय का शीर्षक है परिचय, ठीक है। क्योंकि प्यारे बच्चों अर्थशास्त्र का जो आपका प्रथम अध्याय है, उस प्रथम अध्याय का शीर्षक है परिचय। यह अध्याय आपको काफ़ी छोटा अध्याय है, ठीक है। पिछले क्लास में मैंने आप सभी को क्या-क्या बताया था, थोड़ा सा मैं पॉइंट बना करके मैं लिख देता हूँ। पिछली क्लास में सर्वप्रथम मैंने आप सभी को अर्थशास्त्र का अर्थ बताया था, ठीक है। अर्थशास्त्र का मैंने आप सभी को अर्थ बताया था, अर्थशास्त्र की परिभाषा बताया था, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि अर्थशास्त्र का परिभाषा भिन्न-भिन्न विद्वानों द्वारा भिन्न-भिन्न प्रकार से आपको दी गई है। अर्थशास्त्र के परिभाषा के संदर्भ में मैंने पांच विद्वानों के नाम आपको बताए थे। जैसे एडम स्मिथ के अनुसार क्या परिभाषा बना, एडम स्मिथ ने क्या कहा, ठीक है। तो एडम, तो एडम स्मिथ ने कहा था कि अर्थशास्त्र क्या है, तो अर्थशास्त्र आपको धन का विज्ञान है, ठीक है। तो धन संबंधी विचारधारा मैंने बताया, कल्याण संबंधी विचारधारा मैंने समाया, दुर्लभता संबंधी विचारधारा मैंने समाया, ठीक है। तो इसी प्रकार से कुल मिलाकर के मैंने पांच परिभाषा अर्थात पांच विचारधारा मैंने आपको बताया था, ठीक है। फिर मैंने अर्थशास्त्र के जनक को बताया कि अर्थशास्त्र के जनक को, तो ज-, ये अर्थशास्त्र के जनक आपको एडम स्मिथ। तो एडम स्मिथ कैसे अर्थशास्त्र के जनक बने, इनको भी मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको समझाया था। फिर उसके बाद जो मेन पॉइंट है आपको मैंने समझाया था आर्थिक क्रिया, ठीक है। आर्थिक क्रिया, आर्थिक क्रिया किसे कहते हैं, इसे मैंने काफ़ी अच्छे से आपको बताया। तथा आर्थिक क्रिया को तो मैंने आपको बताया ही बताया, साथ ही साथ मैंने आर्थिक क्रिया के प्रकार को भी मैंने आपको बताया कि आर्थिक क्रिया के कितने प्रकार आपको होते हैं, ठीक है। प्रकार को बताने के बाद फिर मैंने आपको कहा था कि आर्थिक क्रिया को ही रेगनर फ्रिश ने 1933 में, कब तो 1933 में आर्थिक क्रिया को दो भागों में आपको बांटा था। कितने भागों में? तो प्यारे बच्चों दो भागों में, ठीक है। एक भाग था आपका व्यष्टि, ठीक है, ठीक है प्यारे बच्चों, व्यष्टि अर्थशास्त्र, और दूसरा भाग था आपका समष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है, समष्टि अर्थशास्त्र। मैंने यहाँ तक आप सभी को बता दिया था कि आर्थिक क्रिया को दो भागों में आपको बांटा गया है, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र में और दूसरा समष्टि अर्थशास्त्र में। और मैंने आपको ये कहा था कि नेक्स्ट क्लास में मैं आप सभी को ये दोनों आपको मैं समझा दूंगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपको व्यष्टि अर्थशास्त्र को समझाऊंगा कि व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है, समष्टि अर्थशास्त्र को समझाऊंगा कि समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है। दोनों के बीच हम लोग अंतर देखेंगे तथा हम यह भी देखेंगे कि व्यष्टि अर्थशास्त्र का क्या विशेषता आपको होता है। इतना पढ़ाने के बाद आपका जो प्रथम अध्याय है प्यारे बच्चों परिचय का, यह प्रथम अध्याय आपको समाप्त हो जाता है, ठीक है। अब जैसे ही ये आपका समाप्त हो जाएगा, मैं आपको क्या करूंगा तो प्रश्न उत्तर मैं आपको करा दूंगा और प्रश्न उत्तर में लघु, दीर्घ और वस्तुनिष्ठ जितने भी बनेंगे सारा मैं आपको करा दूंगा। पीडीएफ फाइल में सारे नोट्स में आपको भेज दूंगा। उसी उसी के साथ आपका जो प्रथम अध्याय है, प्रथम अध्याय आपको समाप्त हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये आपको काफ़ी छोटा सा क्या है तो प्यारे बच्चों छोटा सा आपको अध्याय है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, क्लास को प्रारंभ करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप अवश्य रूप से हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। पूरे साल का मात्र पंद्रह सौ रुपये लग रहे हैं पांचों विषय के लिए, ठीक है, जिसमें पांचों विषय चैप्टर वाइज पढ़ाए जाएंगे, चैप्टर वाइज नोट्स आपको दिए जाएंगे, चैप्टर वाइज प्रश्न उत्तर कराए जाएंगे तथा प्रश्न उत्तर में M V V I, V V I आपको चिन्हित किए जाएंगे। अर्थात यदि आप पढ़ने में कमज़ोर हैं, सिर्फ एम वी वी आई अच्छे से कर लेते हैं तो आपका जो परसेंटेज है बोर्ड एग्जाम में 80% आसानी से बन जाएगा। सिलेबस को अक्टूबर में समाप्त करने के बाद गैस क्वेश्चन फ्री में देकर के रिवीजन भी आपको कराया जाएगा। अर्थात अभी से लेकर के एग्जाम होने तक का पाँचों विषय का मात्र फी पंद्रह सौ रुपये है। यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो आपको बस कॉल करना है। हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। बस इस नंबर पे कॉल करें और हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, सर्वप्रथम मैं आपको व्यष्टि को समझाऊंगा, फिर मैं आपको समष्टि को समझाऊंगा, फिर दोनों के बीच हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अंतर देखेंगे, ठीक है। तो सर्वप्रथम मैं आपको आता हूं, इधर इस नंबर को मैं मिटा देता हूं, आप लोग नंबर नोट कर लीजिएगा जिनको जिनको ज्वाइन करना है, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों, जो हमारा सबसे पहला जो पॉइंट आता है वह पॉइंट है व्यष्टि, ठीक है, व्यष्टि, व्यष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है। प्यारे बच्चों, व्यष्टि अर्थशास्त्र को अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स। क्या बोलते हैं तो प्यारे बच्चों, माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये जो माइक्रो जो वर्ड है ये आपको ग्रीक ये ग्रीक वर्ड से आपको बना हुआ है, ठीक है। हालांकि अंग्रेजी हमको नहीं देखना है, ओनली फॉर हिंदी, ठीक है। तो हिंदी में इसे व्यष्टि अर्थशास्त्र आपको कहा जाता है। अब जो व्यष्टि अर्थशास्त्र है इसके अंतर्गत हम लोग क्या करते हैं प्यारे बच्चों, तो दे, तो देखिए व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम लोग छोटी-छोटी इकाइयों का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं तो प्यारे बच्चों, छोटी-छोटी इकाइयों का, ठीक है। अब प्यारे बच्चों छोटी-छोटी इकाई आपका क्या हो सकता है, जैसे आपका हो, आपका हो गया आय, आय। अब आय को यदि हम छोटी इकाई लेंगे तो क्या हो गया, प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय, ठीक है, इकाई पर। जब हम छोटे स्तर पर प्रति व्यक्ति स्तर पर हम आय की गणना करेंगे तो यह गणना किसके अंतर्गत करेंगे, व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत करेंगे। प्रति व्यक्ति आय का अध्ययन यदि हम करेंगे तो किसके अंतर्गत करेंगे प्यारे बच्चों, व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या हो जाएगा तो प्यारे बच्चों आपको मांग हो जाएगा, अर्थात प्रति व्यक्ति मांग हो जाएगा, उत्पादन हो जाएगा, फर्म हो जाएगा, ठीक है, उत्पादन हो जाएगा, उपभोग हो जाएगा। जब इन सभी का उत्पादन, उपभोग, आय, कर, ठीक है, इन सभी का जब हम अध्ययन काफी छोटे-छोटे सूक्ष्म स्तर पे करेंगे तो इन्हीं छोटे-छोटे जो अध्ययन है, इन्हीं छोटे-छोटे अध्ययन को ही हम लोग व्यष्टि अर्थशास्त्र कहेंगे। क्या कहेंगे तो प्यारे बच्चों, व्यष्टि अर्थशास्त्र। अर्थात व्यष्टि अर्थशास्त्र में हम लोग इकाईबद्ध तरीके से छोटे पैमाने पर क्या करते हैं तो अध्ययन करते हैं। इनके अलावा यदि मैं उदाहरण की बात करूं तो देखिए उदाहरण में और क्या-क्या है ना हो जाएगा, तो उदाहरण में उपभोक्ता से क्या हो जाएगा तो प्यारे बच्चों एक उप, एक उपभोक्ता, ठीक है, एक उपभोक्ता, ठीक है, एक उपभोक्ता यानी छोटे स्तर पर आपका हुआ, ठीक है। इसके अलावा और क्या इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, एक उत्पादक, उत्पादक आप लोग मन है तो कॉपी में भी लिख सकते हैं। इसके अलावा एक फर्म, एक फर्म। तो इसमें प्यारे बच्चों हम क्या देख रहे हैं, ठीक है, इसमें प्यारे बच्चों हम लोग क्या देख रहे हैं, हम तो बस यही देख पा रहे हैं कि हम व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत जो भी अध्ययन कर पा रहे हैं वो सारा का सारा अध्ययन क्या एक इकाईबद्ध तरीके से है, क्या वे छोटे पैमाने पर है? बिल्कुल छोटे पैमाने पर है। इसलिए छोटे पैमाने पर जब हम अध्ययन करेंगे तो यह अध्ययन क्या कहलाएगा तो प्यारे बच्चों आपको व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाएगा। क्या कहलाएगा? व्यष्टि अर्थशास्त्र आपको कहलाएगा, ठीक है।
अब जब हम इसी चीज को, ठीक है, जब हम प्यारे बच्चों इसी चीज को बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे, किस पे, तो प्यारे बच्चों बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे तो यहाँ मेरा हो जाएगा समष्टि अर्थशास्त्र। क्या हो जाएगा? समष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है। अब बड़े पैमाने क्या हो, क्या हो सकता है, जैसे कुल आय को हम बड़े पैमाने पर अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो कुल आय का जब हम बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे तो क्या कहलाएगा? राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय कहलाएगा, राष्ट्रीय आय अथवा कुल आय, कुल आय। तो ये किनके उदाहरण है? तो प्यारे बच्चों ये आपका समष्टि अर्थशास्त्र के उदाहरण है। जब हम बड़े पैमाने पर अध्ययन करते हैं तो बड़े पैमाने पर का जो अध्ययन होता है वह समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है। जैसे राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय मांग, राष्ट्रीय मांग, क्या राष्ट्रीय मांग इनके उदाहरण हो सकते हैं? बिल्कुल प्यारे बच्चों, राष्ट्रीय मांग समष्टि अर्थशास्त्र के उदाहरण हो सकते हैं। अर्थात पूरे राष्ट्र में क्या चीज का मांग है तो वह मांग क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय मांग आपको हो जाएगा, ठीक है। तो राष्ट्रीय मांग में ये एक बड़े पैमाने का है, ये राष्ट्रीय मांग पूरे भारत देश का मांग है, ठीक है। अर्थात समष्टि के अंतर्गत हम लोग जब बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे, अब बड़े पैमाने को ये कोई भी हो सकता है, आपका समाज, अर्थात मान के चलिए आप जिस, जिस गांव में रहते हैं उस पूरे गांव का अध्ययन करिएगा, समष्टि के अंतर्गत ही आएगा। आप जिस राज्य में रहते हैं उस राज्य का अध्ययन करेगा, उस राज्य का आय, उस राज्य का कर, उस राज्य का उत्पादन, उस राज्य का मांग, ये सारा का सारा किसके अंतर्गत आएगा? तो प्यारे बच्चों समष्टि अंतर्गत किया आएगा। जबकि यदि हम छोटे-छोटे पैमाने पर अध्ययन करेंगे, एक व्यक्ति लेकर के, यदि मैं कहूंगा कि मेरा आय कितना है, मैं कितना कर देता हूं, तो मैं सिर्फ अपना व्यक्तिगत मैं आपको बतलाऊंगा, तो ये सारा का सारा किसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत आएगा? तो प्यारे बच्चों समष्टि के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो इकोनॉमिक्स में प्यारे बच्चों बुक है वो दो बुक आपको दिया गया है, एक व्यष्टि दिया गया है, एक आपको समष्टि आपको दिया गया है। व्यष्टि भाग ओ है जबकि समष्टि भाग बो है, क्योंकि हम लोग पहले छोटे-छोटे स्तर को जानेंगे, छोटे-छोटे चीज़ों को जानेंगे कि छोटे-छोटे किस प्रकार हमें अध्ययन करना है। जब छोटे-छोटे चीज़ों को अध्ययन करना अच्छी तरीके से जान जाएंगे फिर हम लोग बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे। इसलिए बड़े पैमाने पर हम लोग बाद में पढ़ेंगे, इसलिए वह किताब का दूसरा पार्ट हो जाता है, यानी भाग दो हो जाता है। इसलिए प्यारे बच्चों आपके किताब में जो दो बुक है, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र, दूसरा समष्टि अर्थशास्त्र। तो आप समझ सकते हैं कि जो आपका पहला बुक है व्यष्टि अर्थशास्त्र, उस बुक में जो हम लोग अध्ययन करेंगे सिर्फ और सिर्फ छोटे-छोटे चरणों में अध्ययन करेंगे, इकाईबद्ध तरीके से अध्ययन करेंगे, ठीक है।
जबकि समष्टि जो हमारा जो हमारा दूसरा जो बुक है समष्टि अर्थशास्त्र, समष्टि अर्थशास्त्र में हम लोग बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे, राष्ट्रीय के बारे में ज़्यादातर अध्ययन करेंगे। जैसे राष्ट्रीय आपका समस्या हो गया, ठीक है, राष्ट्रीय आय हो गया, राष्ट्रीय कर हो गया, राष्ट्रीय मांग हो गया, इनका अत्यधिक हम लोग अध्ययन करेंगे, ठीक है। इनका यदि मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो और क्या-क्या आपका हो गया, तो राष्ट्रीय आय हो गया, कुल उपभोग हो गया, इसे मैं ब्लू कलर से ही लिखता हूं तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल हो गया कुल उपभोग, ठीक है। और क्या एग्जाम्पल हो, तो बहुत सारा इसका एग्जाम्पल प्यारे बच्चों आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहां तक तो प्यारे बच्चों समझने में कोई आपको दिक्कत नहीं। अब हम आते हैं पॉइंट नंबर दो, ठीक है। ये तो हो गया पॉइंट नंबर वन कि छोटे-छोटे ये बड़े पैमाने पर अध्ययन करेंगे। अब इसमें देखिए बड़े पैमाने पर जो अध्ययन होगा, अध्ययन बड़े पैमाने पर प्यारे बच्चों किसका होगा, एक गांव का यदि अध्ययन करेंगे तो समाज का हो रहा है, अर्थात इसमें हम लोग समाज का अध्ययन कर पा रहे हैं। समाज का अध्ययन प्यारे बच्चों कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, ठीक है। इसमें हम लोग क्या कर पा रहे हैं, व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत समाज और समाज के व्यवहार, समाज के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, ठीक है, अध्ययन करते हैं। समष्टि अर्थशास्त्र में हम लोग समाज और समाज के व्यवहारों का अध्ययन करते हैं, क्योंकि हम लोग बड़े पैमाने पर अध्ययन करते हैं। इसमें समाज हो जाएगा तो जाहिर सी बात है, इसमें व्यष्टि में व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम लोग किसका अध्ययन करेंगे, तो प्यारे बच्चों तो व्यक्ति का अध्ययन करेंगे, व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इसका पॉइंट नंबर दो हो जाएगा। इसमें हम लोग व्यक्ति और व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करते हैं, ठीक है। व्यक्ति और, और व्यक्ति के व्यवहार, ठीक है, व्यवहार का अध्ययन, अध्ययन होता है, ठीक है। इसमें व्यक्ति और व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन होता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसको तो समझने में किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं। अब इन्हीं अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं अध्ययन को हम लोग प्यारे बच्चों कीमत सिद्धांत के भी नाम से जानते हैं, अर्थात तो व्यष्टि अर्थशास्त्र को कीमत सिद्धांत के भी नाम से जानते हैं। ये लोग आप लोग कॉपी में नोट करके लिख लीजिए, किस नाम से जानते हैं, कीमत सिद्धांत, कीमत सिद्धांत के नाम से जानते हैं, ठीक है। यदि मैं हम लोग व्यष्टि अर्थशास्त्र को कीमत सिद्धांत के नाम से जानते हैं तो समष्टि अर्थशास्त्र को हम लोग किन नामों से जानेंगे? तो इसको हम लोग जानेंगे आय एवं रोजगार सिद्धांत के नाम से। मैं यहाँ पर पॉइंट बना करके लिख देता हूँ, तीसरा पॉइंट, ठीक है। तो समष्टि अर्थशास्त्र को हम लोग जानते हैं आय एवं आय एवं रोजगार रोजगार सिद्धांत, ठीक है। आय एवं रोजगार सिद्धांत के नाम से इसे हम जानते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, ये आपका हो गया व्यष्टि अर्थशास्त्र, ये आपका हो गया समष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है। अब आपके एग्जाम में प्रश्न आता है, व्यष्टि अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं? दो नंबर के ये प्रश्न आएगा तो बोल देना है। व्यष्टि शास्त्र के अंतर्गत हम लोग छोटे-छोटे इकाईबद्ध तरीके से अध्ययन करते हैं, छोटे-छोटे चरों का अध्ययन करते हैं, जैसे प्रति व्यक्ति आय, एक उपभोक्ता, एक उत्पादन, एक फर्म इत्यादि। व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत व्यक्ति और व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन होता है, होता है कि नहीं होता है? अध्ययन होता है, ठीक है। जबकि यदि समष्टि अर्थशास्त्र की बात करूं, यदि आपसे पूछा जाएगा कि समष्टि अर्थशास्त्र किसे कहेंगे, तो आप लोग बोलिएगा कि समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम लोग बड़े पैमाने पर अध्ययन करते हैं, जैसे राष्ट्रीय आय, कुल आय, राष्ट्रीय मांग, कुल मांग इत्यादि। व्यष्टि अर्थशास्त्र के ही अंतर्गत हम लोग समाज और समाज के व्यवहारों का अध्ययन कर पाते हैं, ठीक है। हम लोग समाज और समाज के व्यवहार का अध्ययन कर पाते हैं। तो ये आपका व्यष्टि का परिभाषा हो गया, ये आपका समष्टि का परिभाषा हो गया। अब ये आपके एग्जाम में अंतर भी पूछा जाता है, कई बार आपके एग्जाम में अंतर भी पूछा जाता है, तो अंतर आप लोग जब दोनों को बता ही दिए तो अंतर आप चुटकी में कर दीजिएगा। पहला अंतर हो गया कि व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम लोग छोटे-छोटे चरणों में अध्ययन करते हैं, इकाईबद्ध तरीके से अध्ययन करते हैं, यानी छोटे पैमाने पर व्यष्टि अर्थशास्त्र को छोटे पैमाने पर अध्ययन करते हैं, जबकि समष्टि अर्थशास्त्र को बड़े पैमाने पर अध्ययन करते हैं। पहला अंतर। यदि मैं दूसरे अंतर की बात करूं, व्यष्टि अर्थशास्त्र में व्यक्ति और व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन होता है, जबकि समष्टि अर्थशास्त्र में समाज और समाज के व्यवहार का अध्ययन होता है। दूसरा अंतर। यदि मैं तीसरा अंतर की बात करूं, व्यष्टि अर्थशास्त्र को कीमत सिद्धांत के भी नाम से जाना जाता है, जबकि समष्टि अर्थशास्त्र को आय एवं रोजगार के सिद्धांत के नाम से आपको जाना जाता है। अर्थात तीन क्वेश्चन आपका समाप्त। पहला क्वेश्चन समष्टि किसे कहते हैं, ये समाप्त। दूसरा, पहला व्यष्टि किसे कहते हैं समाप्त, दूसरा समष्टि किसे कहते हैं समाप्त, तीसरा दोनों के बीच अंतर समाप्त। इसी चीज को दीर्घ में आपको कुछ इस प्रकार से पूछता है, व्यष्टि तथा समष्टि से आप क्या समझते हैं तथा दोनों के बीच अंतर स्पष्ट करें, ये आपको बन गया दीर्घ, ठीक है। तो यहां तक तो प्यारे बच्चों समझने में कोई दिक्कत नहीं, आपका तीन क्वेश्चन आपका यहां बन गया।
इससे पहले मैंने आपको बताया आर्थिक क्रिया किसे कहते हैं, चार क्वेश्चन, आर्थिक क्रिया के प्रकार पाँच क्वेश्चन, ठीक है। पिछले क्लास में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई समझने में कोई दिक्कत नहीं। अब हम आते हैं जो हमारा व्यष्टि अर्थशास्त्र है, व्यष्टि अर्थशास्त्र के हम लोग विशेषता की बात करेंगे कि व्यष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन करना क्यों आवश्यक हो जाता है, इनकी क्या क्या आपको विशेषता है। जैसे एग्जाम्पल के तहत मान के चलिए प्यारे बच्चों, जो हमारा प्यारा देश भारत है, ठीक है, प्यारा देश भारत है, इस प्यारे देश अप हमारे प्यारे देश भारत में किसी भी प्रकार का यदि समस्या उत्पन्न होता है तो समस्या उत्पन्न ये जो दिखता है तो बड़े पैमाने पर दिखता है। क्या चीज़? तो प्यारे बच्चों बड़े पैमाने पर आपको दिखता है, ठीक है। तो इसी पे, बड़े पैमाने पर ये जो दिखे, ये जो दिखेगा तो ये तो समष्टि कहलाएगा। लेकिन जब इसका समाधान करने के लिए हम लोग सोचेंगे तो समाधान संभव है समष्टि अर्थशास्त्र के ही तहत आपको संभव है, ठीक है। क्योंकि सॉरी समाधान व्यष्टि अर्थशास्त्र के ही तहत आपको संभव है, क्योंकि व्यष्टि अर्थशास्त्र के ही तहत हम लोग क्या कर पाएंगे तो छोटे छोटे चरणों में इसका अध्ययन कर पाएंगे, अर्थात व्यक्तिगत अध्ययन कर पाएंगे, ठीक है। मान के चलिए कि भारत में क्या है तो राष्ट्रीय आय काफ़ी कम है, ठीक है, अर्थात लोग का जो आय है वह काफ़ी कम है। इसका अब लोगों का आय कम क्यों है, प्रश्न आपको लग गया ना कि लोगों का आय कम क्यों है, तो यह जानने के लिए कि लोगों का आय कम क्यों है तो इसके लिए हमको तो सभी लोगों के बारे में जानना पड़ेगा कि सभी लोग क्या करते हैं। यानी एक एक व्यक्ति करके जा करके पूछेंगे तुम क्या करता है, तुम क्या करता है, तुम क्या, तो कोई किसान होगा, कोई गरीब होगा, कोई भिखमंगा होगा, कोई डॉक्टर होगा। तो प्रति व्यक्ति हम लोग क्या करेंगे, जांचेंगे तब तो ना। तो प्रति व्यक्ति यहाँ पर देखिए जरूरी पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा, तो यही प्रति व्यक्ति जब हम अध्ययन करेंगे या किसके अंतर्गत प्यारे बच्चों अध्ययन करेंगे, व्यष्टि के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। अब यही व्यष्टि अपना जब रिपोर्ट बना करके संपूर्ण जानकारी देगा तो यही आपको आगे चल करके बन जाएगा, किसके अंतर्गत आपको चल जाएगा, समष्टि के अंतर्गत आपको चल जाएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों हम आपको व्हाइट बोर्ड को साफ करते हैं। व्हाइट बोर्ड को साफ करने के बाद व्यष्टि अर्थशास्त्र के महत्व के बारे में आपको मैं बताता हूं, ठीक है। उसके बाद लास्ट में मैं सारे प्रश्न को भी लिख में आपको दूंगा, उस प्रश्न का प्रश्न उत्तर मैं आपको करा दूंगा, ठीक है ना। चलिए आपका जो नेक्स्ट पॉइंट आपको बनता है व्यष्टि अर्थशास्त्र की विशेषता, ठीक है। व्यष्टि अर्थशास्त्र की विशेषताएं, ठीक है। इसको बताने से पहले मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं, कभी-कभी व्यष्टि अर्थशास्त्र को दूसरे तरीके से भी पूछा जाता है, ठीक है, ये मैंने आपको नहीं बताया। व्यष्टि अर्थशास्त्र को हम लोग सूक्ष्म अर्थशास्त्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सूक्ष्म अर्थशास्त्र। अर्थात कहेगा कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं, इसका मतलब ये हो गया कि व्यष्टि अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको ब्रैकेट में ले, ले, मैं लिख देता हूं सूक्ष्म अर्थशास्त्र, अंग्रेजी में माइक्रो, ठीक है। तो सूक्ष्म अर्थशास्त्र कहिए या व्यष्टि अर्थशास्त्र कहिए या माइक्रो इकोनॉमिक्स कहिए, बात क्या है तो प्यारे बच्चों, बात आपको बराबर है, ठीक है। तो सूक्ष्म अर्थशास्त्र की विशेषता, पहला विशेषता क्या है, तो यह इकाईबद्ध क्या करता है तो प्यारे बच्चों अध्ययन करता है, ठीक है। यह व्यक्तियों का इकाईबद्ध अध्ययन करता है, इसलिए मैं यहां पर पहला पॉइंट लिख देता हूं ब्लैक कलर से, ठीक है ना। पहला पॉइंट हो गया व्यक्तिगत आर्थिक आर्थिक इकाइयों इकाइयों का अध्ययन अध्ययन, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहला आर्थिक, ये सबसे पहला व्यष्टि अर्थशास्त्र की पहला विशेषता है कि व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों का अध्ययन करता है। जैसे एक उत, एक उपभोग, एक उत्पादन करते हैं कि नहीं करते हैं, प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति कर, तो व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों का अध्ययन करते हैं। यह पहला आपका इसका विशेषता हो गया। क्योंकि इन्हीं के अध्ययन से हमें प्यारे बच्चों कुल राष्ट्रीय आय प्राप्त होता है, प्राप्त होता है कि नहीं प्राप्त होता। यही इसी को जब हम इकाईबद्ध तरीकों को जब हम जोड़ देंगे, मान के चलिए कि 10 लोग हैं, ठीक है, 10 लोग, ये 10 लोग कितना कमाता है, ये 10 लोग कितना कमाता है, इसका, इसको जानने के लिए हम पहले तो क्या करेंगे, सब लोग से पूछेंगे कितने कमाए, कितने कमाए, कितने कमाए, कितने कमाए, पूछ लिए। पूछने के बाद हम क्या करेंगे, एक डाटा लेंगे कि एक ये इतना 10 लोग इतना इतना कमाता है, फिर हम इसका एवरेज निकालेंगे। क्या निकालेंगे, एवरेज। एवरेज का मतलब हो, आपका हो गया कि लगभग लोग कितना कमाता है, तो लगभग हम बताएंगे लगभग लोग इतना कमाता है। और ये क्षेत्र हो गया मान के चलो रोसड़ा, पटना लिख देते हैं, पटना। अब पटना में 10 लोग अलग अलग कमाता है, तो जो अलग अलग जो आंकड़ा दिया, यह काम किसका हो गया, व्यष्टि का आंकड़ा देने के बाद एक एवरेज आपको बताया कि एक लोग कितना कमाता है, इतना, वो किसका काम हो गया, समष्टि का हो गया, ठीक है। तो व्यक्तिगत आर्थिक, तो इसका पहला विशेषता हो, ये आपका हो गया कि व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों का यह क्या करता है, तो प्यारे बच्चों आपको अध्ययन करता है, ठीक है। जैसे मैं यहां पर लिख देता हूं, जैसे व्यक्तिगत आय होगा कि नहीं होगा, व्यक्तिगत आय आपको होगा, व्यक्तिगत आय हो गया, व्यक्तिगत उत्पादन, व्यक्तिगत उत्पादन, और क्या होगा, उपभोग, उपभोग, और क्या होगा, व्यक्तिगत लागत, ठीक है। अर्थात छोटे छोटे स्तरों पर इसका अध्ययन कर पा रहे हैं कि नहीं, कि नहीं कर पा रहे हैं। बिल्कुल प्यारे बच्चे, हम लोग छोटे छोटे चरणों में इसका अध्ययन कर, अध्ययन कर पा रहे हैं। अब हम आते हैं इसका दूसरा विशेषता, ठीक है। दूसरा इसका विशेषता है अति सूक्ष्म चरों का अध्ययन। इसका जो अध्ययन होता है अति सूक्ष्म चरों का अध्ययन, अर्थात सूक्ष्म, ठीक है, एकदम छोटे छोटे पैमाने पर, अति सूक्ष्म पैमाने पर इसका अध्ययन किया जाता है। छोटे पैमाने पर जब हम अध्ययन करते हैं सूक्ष्म तौर पे, वो व्यष्टि के ही अंतर्गत हम लोग कर पाते हैं। जैसे एक फर्म, एक उद्योग, प्रति व्यक्ति मांग इत्यादि, ठीक है, ईटीसी ईटीसी। तो प्यारे बच्चों, आशा करता हूं कि आपको प्रथम अध्याय समझने में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। प्रथम अध्याय का जो लेक्चर है वो आपको समाप्त हो, समाप्त हो चुका है। इसके अंतर्गत मैंने क्या-क्या बताया तो मैंने आपको सभी पॉइंट में बता चुका हूं। जो भी प्रश्न बन रहा है मैं एक बार फिर से आप सभी को मैं बता देता हूं कि आपको कौन-कौन सा प्रश्न आपको बन रहा है, ठीक है। सबसे पहला जो आपका जो प्रश्न आपको बनता है वो प्रश्न बनना पर यह प्रारंभ हो जाएगा। सब्जेक्टिव की मैं बात करता हूं, ऑब्जेक्टिव के नहीं। सब्जेक्टिव यानी लिखने वाला, जैसे लघु हो गया, दीर्घ हो गया, उसके लिए जो सबसे पहला प्रश्न बनेगा आर्थिक क्रिया, ठीक है। आर्थिक क्रिया से आप क्या समझते हैं पहला, ठीक है। इसी में दूसरा प्रश्न आपका बन गया आर्थिक क्रिया के प्रकार, आर्थिक क्रिया के कितने प्रकार होते हैं। इसी दोनों को जब मिला देगा, सटा देगा, आर्थिक क्रिया से आप क्या समझते हैं तथा आर्थिक क्रिया के प्रकार बताएं। ये एक दीर्घ हो गया, कितना, ये एक दीर्घ और ये दो लघु, ठीक है, समझ गए। दूसरा प्रश्न आपको क्या बनेगा, व्यष्टि तथा समष्टि अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं, से आप क्या समझते हैं। इसमें दो लघु बन गया, एक व्यष्टि किसे कहेंगे, दूसरा समष्टि किसे कहेंगे, अलग अलग करके पूछेगा तो दो प्रश्न हो गया। अब दोनों के बीच अंतर पूछ देगा तथा दोनों के बीच अंतर बतावे, ठीक है। तीन को लघु बन गया, ठीक है। अब इसी तीनों को जब सटा देगा, व्यष्टि तथा समष्टि से आप क्या समझते हैं तथा दोनों के बीच अंतर बताइए, ये दूसरा क्या बन गया, दूसरा आपको दीर्घ बन गया, ठीक है। इसी में तीसरा समष्टि अर्थशास्त्र की विशेषता बताए, नेक्स्ट आपका लघु आपको बन गया, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको लघु प्रश्न उत्तर, दीर्घ प्रश्न उत्तर तथा वस्तुनिष्ठ प्रश्न को करा करके इस अध्याय को मैं समाप्त कर दूंगा। यदि आपने अभी तक हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है तो आप अवश्य रूप से ज्वाइन कर लीजिए। पेड कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप बस हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। धन्यवाद।